टूल्स होते हैं ये, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन के कंपैरिजन में INTEGRATION थोड़ा सा डिफिकल्ट है। डिफ्रेंशिएशन तो इजी है, मतलब डिफ्रेंशिएट तो हम किसी भी फंक्शन को कर सकते हैं, but there are many function which are non integrable, ठीक है। ऐसे बहुत सारे फंक्शन हैं जिनका INTEGRATION आज तक पता ही नहीं है। तो हमें कैसे पता लगेगा कि ये वाला कोई भी अगर हमें क्वेश्चन दिया जाए तो हमें कैसे पता लगेगा उसका INTEGRATION होगा या नहीं होगा? वो तो हमें पता लगाने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि तुम्हारे लिए जो भी क्वेश्चन दिया जाएगा, जो भी आईआईटी जेईई में या फिर बोर्ड में जो क्वेश्चन आएगा वो पक्का सॉल्वेबल ही होगा, ये ठीक है। वो ऐसा नहीं होगा कि नॉन इंटीग्रेबल फंक्शन तुम्हें दे दिया जाए। तो अगर कोई क्वेश्चन में से INTEGRATION में सॉल्व नहीं हो रहा है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो सॉल्वेबल नहीं है। मतलब हम क्वेश्चन पे शक नहीं करेंगे कि पता नहीं है सॉल्वेबल है या नहीं है, अपने ऊपर शक करेंगे, मतलब विल ट्राई टू थिंक कि कैसे सॉल्व होगा, रादर देन कि ये सोचने कि ये सॉल्व होगा भी या नहीं होगा। अगर एग्जाम में आया है तो पक्का इंटीग्रेबल फंक्शन ही आया होगा, ये ठीक है। फिर अगर मैं पूछूँगा मैं कैसे पहचानूँगा कि इंटीग्रेबल है या नहीं है, तो तुम्हें ये पहचानने की जरूरत ही नहीं है। हमने तो बोला जो तुम्हें एग्जाम में मिलेगा वो सॉल्वेबल ही मिलेगा। बस there is one class of question जहाँ पे हमें पूरे INTEGRATION की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, तो उस तरह के क्वेश्चन में अनसॉल्वेबल, सॉरी अनइंटीग्रेबल या नॉन इंटीग्रेबल फंक्शन मिल सकता है। तो फॉर द टाइम बीइंग तुम्हें उसे चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। अभी तो जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं सॉल्वेबल ही आएँगे। सॉल्वेबल मतलब इंटीग्रेबल ही आएगा, उसका INTEGRATION पक्का निकल आएगा। तो इसीलिए INTEGRATION में दिस इज ऑल्सो एडवाइस्ड कि अगर तुम्हें तुम्हारा कोई फ्रेंड क्वेश्चन दे और बोले कि इसको इंटीग्रेट करके दिखा, तो ऐसे हमें क्वेश्चन लेना नहीं चाहिए, फालतू का टाइम वेस्ट होगा। हो सकता है उसने हमें नॉन इंटीग्रेबल फंक्शन दे दिया हो और हमें पहचानना नहीं आता, तो ऐसा हो सकता है कि मेरा बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाए, ठीक है। इसलिए INTEGRATION में स्पेशली शर्त वर्त नहीं लगानी चाहिए कि कोई बोले ना ये सॉल्व करके दिखा, तो उसको बोले कि कोई बात नहीं तू ही सॉल्व कर ले। You should not waste your time, ठीक है।